साई की बात। बच्चे, तुम्हारे मन में जो डर है ना, उसे निकालना बहुत ज़रूरी है मेरे बच्चे, और इसे तुम ही निकाल सकते हो, और कोई नहीं निकाल सकता, सिर्फ तुम ही निकाल सकते हो, क्योंकि तुम्हारे अंदर जो डर बैठ गया है ना, उसे कोई नहीं निकाल सकता तुम्हारे अलावा मेरे बच्चे। अपने मन के डर को निकालो कि तुम्हारे भविष्य में क्या होगा क्या नहीं होगा ना, इसकी चिंता करना छोड़ दो। और जिस इंसान की तुम चिंता करते हो ना, जिसे तुम बहुत प्यार करते हो ना, उसकी चिंता भी करना छोड़ दो। उसकी चिंता तुम्हारा बाबा, तुम्हारा साईं कर रहा है, तो तुम्हें चिंता कैसे करनी है, क्यों करनी है, जब सब कुछ देखने वाला मैं हूँ, संरक्षण करता मैं हूँ, संभालने वाला मैं हूँ, तुम्हारा बाबा है, तुम्हारा पालन पोषण करने वाला तुम्हारा बाबा है। तुम जानते हो इस धरती पर एक पत्ता भी ना मेरे बिना नहीं गिर सकता, मेरे इशारे के बिना नहीं गिर सकता, मेरे इशारे के बिना, मेरे अनुमति के बिना ना एक पत्ता भी नहीं हिल सकता, एक कण भी इधर का उधर नहीं हो सकता मेरे बच्चे। सब कुछ तुम्हारे बाबा के हाथ में है, सब कुछ तुम्हारे साईं के हाथ में है, सब कुछ। तो डरना बंद कर दो। जब मैं तुम पर इतना गर्व करता हूँ तो तुम्हें गर्व नहीं है अपने बाबा के ऊपर, भरोसा नहीं है? क्यों नहीं है मेरे बच्चे? भरोसा करो। क्यों ऐसा करते हो अपने साथ? बिल्कुल भी मत करो अपने साथ ऐसा। और सुनो मेरी बात, कुछ चीज़ें ऐसी हो रही हैं तुम्हारी ज़िंदगी में जो तुम्हें समझ ही नहीं आ रही कि क्या हो रहा है। तो सुनो, उन बातों पर ध्यान देना छोड़ दो और मेरी भक्ति करो, मेरी सेवा करो, सब कुछ अपने बाबा के ऊपर छोड़ दो। जहाँ तुम्हें समझ ना आए ना, सब कुछ अपने बाबा पर छोड़ दो। सब कुछ मैं करूँगा, मेरे हिसाब से होने दो। जब मेरे हिसाब से हो जाएगा ना, तो मैं तुम्हारे हिसाब से भी कर दूंगा मेरे बच्चे, मैं कर दूंगा। और सुनो, रिश्तों में परखना बहुत ज़रूरी है मेरे बच्चे। बहुत जल्दी किसी भी निर्णय पर मत पहुंचना, किसी भी फैसले पर मत पहुंचना, इतनी जल्दी निर्णय मत लेना अपने जीवन का, क्योंकि ये जीवन बहुत लंबा है मेरे बच्चे, और जीवन के फैसले ऐसे नहीं लिए जाते, बहुत सोच समझ के लिए जाते हैं। एक एक कदम बहुत मुश्किलों से बढ़ाया जाता है सोच समझ कर मेरे बच्चे। हर किसी को तुम अपने ज़िंदगी में इतना दखलंदाजी करने देते हो कि वही चीज़ें तुम पर हावी होने लग जाती हैं मेरे बच्चे, वही चीज़ें तुम्हें परेशान करने लगती हैं। तो अपनी ज़िंदगी में ना एक सीमा बनाओ, अपने जीवन में एक ऐसी सीमा बनाओ जिसके अंदर कोई लांघ के ना आ सके मेरे बच्चे। तुम्हारी जो निजी ज़िंदगी है ना, उसके अंदर कोई आ ना सके, चाहे कोई तुम्हारा कितना भी अपना क्यों ना हो। एक सीमा बनाओ मेरे बच्चे और उसे समझाओ, उस सामने वाले को उस सीमा से समझाओ कि वही सीमा है, उसे लांघ कर कोई भी अंदर नहीं आ सकता, कोई तुम्हारी इज्जत पर, कोई तुम्हारे चरित्र पर उंगली नहीं उठा सकता, कोई भी नहीं मेरे बच्चे। किसी को भी इतना हक मत दो। अगर हक दोगे ना तो कल को तुम ही परेशान हो जाओगे। तुम मत करो ऐसा, बिल्कुल भी मत करो। और सुनो, तुम्हें प्यार की बहुत ज़रूरत है, तुम्हारे ज़िंदगी में प्यार की बहुत कमी है। अकेलापन महसूस करते हो तुम, मैं जानता हूँ मेरे बच्चे। तुम्हारे पास मैं हूँ ना, तुम्हारा बाबा। जब भी तुम्हारा मन करे ना तो मुझे अपने गोद में लेकर बैठ जाया करो, मुझसे बातें किया करो। देखो मैं तुमसे इतना प्यार करूँगा, इतना प्यार करूँगा ना कि तुम्हें संसारिक प्यार की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी मेरे बच्चे। जब तुम आध्यात्मिक रास्ते की तरफ चल पड़ोगे ना, उसमें वृद्धि होगी तो देखना कि कैसे तुम्हारे जीवन में सुधार आता चला जाएगा। तुम्हारी ज़िंदगी में अपने आप प्यार वाले लोग आ जाएंगे, अपने आप मेरे बच्चे जुड़ जाएंगे और मेरे बच्चे बहुत प्यार वाले होते हैं। तुम जिन लोगों से उम्मीदें करते हो ना कि वो तुमसे प्यार करें, वो तुम्हारी इज्जत करें, तो उनसे कहीं बढ़कर मेरे बच्चे तुम्हारी इज्जत करेंगे, तुमसे प्यार करेंगे। तुम भरोसा तो करो मुझ पर, तुम मुझसे प्यार करो, अपने बाबा से करो ना। और सुनो, कल क्या होगा इसके बारे में सोचना बंद कर दो। कल की चिंता कभी मत करना, कल जो होगा सो मैं देख लूँगा। तुम बिल्कुल चिंता मत करो, बस वहाँ पर तुम्हें जो कहा जाए बस वही करना, इससे ज़्यादा कुछ मत करना, ठीक है? और सुनो, तुम जिस स्वरूप के बारे में सोच रहे थे ना, वही स्वरूप मैं तुम्हारे लिए शिरडी से भेज रहा हूँ। हाँ मेरे बच्चे, मैं तुम्हारे लिए ही भेज रहा हूँ। सुन रहे हो ना, तुम्हारे लिए ही भेज रहा हूँ मेरे बच्चे। वो स्वरूप शिरडी से तुम्हारे घर में खुद चलकर आ रहा है। तुम्हारे घर पे मैं विराजित होने जा रहा हूँ मेरे बच्चे। मैं शिरडी से चलकर आऊँगा तुम्हारे पास, और तुम उस स्वरूप को ना अपने घर में रखना और रोज़ मुझे स्नान कराना, रोज़ मुझे भोजन कराना। तुम्हारे सामने साक्षात तुम्हारा साईं प्रकट हो जाएगा। तुम जब जब मुझे बुलाओगे ना, उस स्वरूप के द्वारा मैं तुम्हारे घर पर रहूँगा मेरे बच्चे, हमेशा रहूँगा। और सुनो, अपने अंदर नकारात्मकता को दूर करो मेरे बच्चे, और अगर तुम्हारे आसपास कोई नकारात्मक लोग हैं ना, तो उनसे दूर हटो। इससे तुम्हारे मानसिक तनाव में वृद्धि होती है मेरे बच्चे, जो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता कि तुम्हारे मानसिक तनाव में वृद्धि हो। तुम्हें शांति की ज़रूरत है, तुम्हें अकेलेपन की ज़रूरत है। तुम्हें ना एक ऐसी जगह पर जाना चाहिए जहाँ पर सुकून हो, शांति हो। अपनी जगह को बदल कर देखो मेरे बच्चे, क्योंकि जिस माहौल में तुम रह रहे हो ना काफ़ी दिनों से, वहाँ से तुम बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हो। तुम्हें ज़रूरत है कि कुछ दिन तुम बाहर चले जाओ। कुछ दिनों के लिए तुम्हारा बाहर जाना सही रहेगा। जब तुम वहाँ जाकर प्रकृति से मिलोगे, मेरे बच्चों से मिलोगे, तुम्हें अच्छा महसूस होगा। जब तुम अपने बाबा से मिलोगे तो तुम्हें और भी अच्छा लगेगा, तुम्हारे मन को शांति मिलेगी और फिर तुम लौट कर वापस आना। मेरा ढेर सारा आशीर्वाद लेकर तुम वापस आना मेरे बच्चे। और सुनो, तुम कुछ चीज़ें ऐसे कर रहे हो मेरे बच्चे जो तुम्हारी ज़िंदगी में है ही नहीं। तुम उन चीज़ों को ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहे हो। और सुनो मेरी बात को ध्यान से, अगर कोई भी चीज़ ज़बरदस्ती की जाए ना जो तुम्हारे भाग्य में नहीं है या फिर तुम्हारे लिए ठीक नहीं है ना, तो वो चीज़ें तुम्हें परेशान ही करेंगी। कुछ चीज़ें तुम ज़बरदस्ती अपने ज़िंदगी में डालने की कोशिश कर रहे हो, उसमें लाने की कोशिश कर रहे हो, मत करो वैसा, क्योंकि कुछ चीज़ें ना तुम्हारे लिए सही नहीं है। जो चीज़ें तुम्हारे लिए सही हैं वो मैं तुम्हें खुद ब खुद दे दूंगा, लेकिन जो सही नहीं है ना, अगर तुम उन्हें ज़बरदस्ती अपने ज़िंदगी में डालने की कोशिश करोगे तो परेशान हो जाओगे मेरे बच्चे, क्योंकि जो चीज़ तुम्हारे लिए बनी नहीं है तो वो नहीं बनी ना, उसे क्यों ज़बरदस्ती अपने ज़िंदगी में लाना, क्यों ज़बरदस्ती अपने ज़िंदगी में लाने की कोशिश करना मेरे बच्चे, मत करो वैसा। और सुनो, फ़िलहाल जो तुम काम कर रहे हो ना, उसी पर मेहनत करो मेरे बच्चे, उसी पर ध्यान लगाओ, क्योंकि उसी मेहनत से ना तुम कहाँ से कहाँ पहुँचोगे ना कि तुम भी नहीं जानते। लेकिन मैं तुम्हें जब पहुँचाऊँगा ना तो तुम आश्चर्यचकित रह जाओगे। मैं तुम्हें कहाँ से कहाँ तक लेके जाना चाहता हूँ ना, इस बात का तुम्हें अंदाज़ा भी नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें लेके जाऊँगा मेरे बच्चे, मैं लेकर जाऊँगा। और सुनो, तुम ये क्यों सोचते हो कि तुम्हारे फैसलों में हर कोई हामी भर दे? ये तो गलत है ना मेरे बच्चे। हर कोई तुम्हारे फैसलों में हामी क्यों भरेगा मेरे बच्चे? कोई तुम्हारे कठपुतली नहीं है। सबकी सोच अलग है, सबके निर्णय अलग हैं, सबके सोचने का तरीका अलग है, सबके नज़रिए अलग हैं, तो कोई तुम्हारे हामी क्यों भरेगा? तो इन चीज़ों को थोपना बंद कर दो, किसी पर भी अपनी सोच को थोपना बंद कर दो और परेशान होना बंद कर दो। अगर इसी तरीके से परेशान हो जाओगे तो कैसे चलेगा? ना तुम खुद खुश रह पाओगे, ना सामने वाला खुश रह पाएगा। तो ऐसा मत करो, अपनी चीज़ों को दूसरों पर थोपना बंद करो मेरे बच्चे। और सुनो, तुम जो मेरी पुस्तक लाए थे मेरा नाम लिखने के लिए, तो तुम लिख नहीं रहे मेरे बच्चे, लिखना शुरू करो। तुमने कहा था मुझसे कि जब तुम खाली बैठोगे तो तुम मेरा नाम लिखोगे, तुम साई राम साई राम साई राम लिखोगे, कहा था ना तुमने, फिर तुम क्यों नहीं लिख रहे हो? तुम खाली बैठते हो तो तुम बातों में अपना समय व्यर्थ करते हो। बातों में समय व्यर्थ मत करो मेरे बच्चे। जब भी तुम्हें खाली समय मिले ना तो तुम मेरा नाम लिखो। तुम मेरा नाम लिखते लिखते तुम मेरा नाम भी जाप करते जाओगे, तुम्हारे मन में मेरा नाम चलता रहेगा और तुम्हें बहुत पुण्य, तुम्हारे अच्छे कर्म बनते चले जाएंगे। जो भी तुमसे गलतियां हुई हैं ना, वो सब गलतियां मिट जाएंगी मेरे बच्चे। जो भी तुम्हारे बुरे कर्म हैं वो सब मिट जाएंगे, तुम बिल्कुल चिंता मत करना। और सुनो, आज ना तुम्हारे बाबा का दही खाने का बहुत मन है, आज तुम मुझे दही खिलाओगे? आज मेरा दही खाने का बहुत बहुत मन है मेरे बच्चे, आज मुझे तुम दही खिलाना, मैं खाऊंगा तुम्हारे हाथों से, तुम खिलाना मेरे बच्चे। और सुनो, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसे तुम बदल नहीं सकते मेरे बच्चे, क्योंकि कुछ चीज़ें जैसी बनी हैं वो वैसी ही रहेंगी, तो उन्हें बदलने की कोशिश मत करो, चाहे वो कोई इंसान हो या फिर कोई चीज़ हो मेरे बच्चे। हर चीज़ मैंने बनाई है तो फिर उसमें तुम दखल अंदाज़ी बिल्कुल भी मत करो। खुश रहो। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।